सावन में इस पौधे के नीचे होता है करोड़ों का खजाना। सावन में जितने भी संपूर्ण पृथ्वी पर धरती हरी भरी होती है दोस्तों, सावन में धरती माता के गर्भगृह से अनेक प्रकार की चमत्कारिक पौधे मिलते हैं और सावन के आखिर तक समाप्त होते होते यह बहुत सारे पेड़ पौधे निकल आती है। दोस्तों, आज बहुत ही चमत्कारी पौधे के बारे में बताएंगे। करोड़ का खजाना छिपा होता है सावन के महीने में। इस मौसम में थोड़ी सी मेहनत करके इन खजाने को आप अपना बना सकते हैं। इस पौधे का उल्लेख जो हम बताने जा रहे हैं, इसके अंदर छुपा है करोड़ों का खजाना। प्राचीन ग्रंथ और रावण संहिता के बारे में एवं इंद्रजाल जैसे चमत्कारी किताबों में लिखी हुई बातें आज हम आपको बताएंगे। बहुत ही चमत्कारी बातें हैं जो शायद ही आपको कोई बताएगा। सावन समाप्त होने तक पूर्ण रूप से सारे पेड़ पौधे धरती माता के गर्भ से निकल आते हैं और जिनके नीचे करोड़ों का खजाना छुपा होता है। आयुर्वेद को चैलेंज करते हैं ये पौधे जीवन को सुखमय बनाने का और अनेक उपाय और साधन इन पौधों में छुपी होती है। आप इस खजाने को प्राप्त करना चाहते हैं तो आप जरूर से कर सकते हैं, लेकिन उनके नीचे विषैला सर्प भी होता है, तो थोड़ा सावधानी पूर्वक इन पौधों के नीचे धन को निकालना चाहिए। सबसे पहले आपको कुछ विशेष जानकारी बताना चाहूंगा जो सावन में अमृत वर्षा देगी, धन से मालामाल करेगी और आपका भंडार भर देगी। पेड़ पौधे जो होते हैं, इन पर सावन के महीने में रिमझिम बूंद पड़ने से पुनः धरती मैया के गर्भ से निकलना यह प्रारंभ करते हैं और बहुत ही आसान तरीके से इन पौधे की पहचान करके धन को प्राप्त किया जा सकता है। दोस्तों, करोड़ों रुपए का खजाना छुपा होता है इन पौधों के नीचे। जानकारी जानने से पहले, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सभी लोगों से निवेदन है कि वीडियो को लाइक करके दिल से चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में भोलेनाथ का नाम लिखना बिल्कुल ना भूलें। यह पांच पौधों के बारे में आज हम आपको जानकारी बताएंगे। इनको खोजना आसान है और यह बरसात के मौसम में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। पहले की वीडियो में भी सावन के महीने में अमृत बरसाने वाले पेड़ पौधे के बारे में बताया है। अगर आपने वह नहीं देखा है तो जरूर से देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं तेलिया कंद नाम के पौधे के बारे में, जिनका मिलना दुर्लभ होता है, लेकिन बरसात के समय में इस पौधे को बहुत ही आसानी से आप जो है ढूंढ सकते हैं। इस पौधे के ऊपर आप तेल जैसा पदार्थ बहता रहता है। ये इस पौधे के लक्षण है। भोलेनाथ तथा माता पार्वती की ऊर्जा जागृत अवस्था में होती है। सामान्य रूप से धन्वंतरी जी एवं अश्विनी कुमार, अश्विनी कुमार को जानते होंगे, प्रवास करते हुए सावन के समय में उनके नीचे धन को प्राप्त करना बहुत ही आसान हो जाता है।
दूसरा पौधा जो है दोस्तों, मशरूम का पौधा। ध्यान से आप मशरूम के पौधे को देखें। मशरूम के पौधे के नीचे करोड़ का खजाना छुपा होता है। लेकिन दोस्तों, ये मशरूम नहीं जो हमारे घर के आसपास में होते हैं। दोस्तों, यह मशरूम साधारण मशरूम से अलग होता है। इससे आप इन लक्षणों से पहचान सकते हैं। इसके कुछ लक्षण इस प्रकार हैं। दोस्तों, इस मशरूम की आकृति सर्प की जैसी होती है। दोस्तों, सर्प की जो ऊपरी हिस्सा होता है, इस तरह से इस मशरूम के नीचे गड़ा धन छुपा होता है। इनकी आकृति होती है दोस्तों, ये मशरूम हमेशा नाग नागिन की तरह दूर से दिखाई देगा और इस मशरूम की आयु क्षमता साधारण मशरूम की अपेक्षा अधिक होती है। दोस्तों, जैसे कि साधारण मशरूम खत्म हो जाते हैं तो उनके तुलना में यह मशरूम पांच से एक सप्ताह तक, पांच दिनों से लेकर एक सप्ताह तक इन्हें कुछ भी क्षति नहीं पहुंचती। इन मशरूमों से इतर जैसी सुगंधित खुशबू आती है, जिसके नीचे गड़ा धन छुपा होता है। इस मशरूम के नीचे से इतर जैसी सुगंध आती है। ये भूमि में गर्माहट पैदा करता है और मशरूम के लक्षण और इसके नीचे दबे धन को प्राप्त करने का यह था तरीका। और तीसरा पौधा नोट करें, यह है हल्दी का पौधा। दोस्तों, जंगल में जाने वाले व्यक्ति को अच्छे से पता होगा कि हल्दी का पौधा जंगल में पाया जाता है। इसके नीचे करोड़ का खजाना छुपा होता है। बहुत ही कम लोग हैं जो हल्दी के बारे में ज्ञान प्राप्त कर चुके हैं। हल्दी का पौधा धन खींचने की चाबी माना जाता है। साक्षात माता काली एवं माता लक्ष्मी के स्वरूप को माने जाते हैं। इसके घर में होने से धन का भंडार भर जाता है। हमने अपने चैनल में हल्दी से जुड़ी हुई चमत्कारी भूमि में गर्माहट पैदा करता है और मशरूम के लक्षण और इसके नीचे दबे धन को प्राप्त करने का यह था तरीका। और तीसरा पौधा नोट करें, यह है हल्दी का पौधा। दोस्तों, जंगल में जाने वाले व्यक्ति को अच्छे से पता होगा कि हल्दी का पौधा जंगल में पाया जाता है। इसके नीचे करोड़ का खजाना छुपा होता है। बहुत ही कम लोग हैं जो हल्दी के बारे में ज्ञान प्राप्त कर चुके हैं। हल्दी का पौधा धन खींचने की चाबी माना जाता है। साक्षात माता काली एवं माता लक्ष्मी के स्वरूप को माने जाते हैं। इसके घर में होने से धन का भंडार भर जाता है। हमने अपने चैनल में हल्दी से जुड़ी हुई चमत्कारी वीडियो भी बनाए हैं, जिसमें आप हल्दी के पौधे के कई फायदे देख सकते हैं। हल्दी के पौधे यह जंगली स्थान पर या फिर निर्जन स्थान पर उगते हैं और कम ही लोगों को उनके बारे में पता होता है। जहां हल्दी के पौधे होते हैं वह जमीन में धन गड़ा हुआ होता है। सावन के महीने में ईंधन को आप बहुत ही आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में रावण ने सावन के महीने में बताया था कि सावन के महीने में जितने भी संसार में धन, दौलत, ऊर्जा, शक्ति सब जागृत अवस्था में होती है, चैतन्य हो जाती है। दोस्तों, धन की देवी माता लक्ष्मी को हम सब जानते हैं, लेकिन ये धन की देवी माता लक्ष्मी को धन देने का दर्जा, धन देने का पद किसने दिया? भगवान भोलेनाथ ने। इसीलिए उनका भी कर्तव्य बताया है कि सावन के महीने में अपने सभी भक्तों को भगवान भोलेनाथ मनवांछित इच्छाओं का वर दिया और भगवान शंकर जी माता पार्वती, अर्थात जब धरती पर माता पार्वती भगवान भोलेनाथ आते हैं तो यह सारे धन ऊपर को उठा लाते हैं। चौथ पौधा नोट करें जो कि जमीन पर लटका होता है, जिसका नाम है बरगद का वृक्ष। दोस्त, जमीन पर लटका बरगद के वृक्ष के नीचे करोड़ अरबों का खजाना होता है। इसके नीचे जो भी व्यक्ति धन खोजता है उसे ऊपरी भाग पर 12 फीट नीचे ही धन प्राप्त होता है। जो बरगद के वृक्ष के आसपास पुराने मंदिर हो, वहां पर जमीन में जरूर से धन दबा हुआ होता है। सावन में आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। आसपास पुराने बरगद के वृक्ष जरूर से मिल जाएंगे। जमीन के आसपास में करोड़ों रुपए का दबा धन मिलता है। पुरानी मिट्टी के बने खिलौने, कौड़ी चूड़ी और कंकाल भी मिल जाते हैं। समझ जाना दोस्तों, उसे बरगद वृक्ष के नीचे दबा हुआ धन निश्चित रूप से, और इस धन के रखवाले बरगद के नीचे रहती है। इस धन की रक्षा स्वयं भगवान ब्रह्मा करते हैं और ब्रह्मा को इस धन का रक्षक माना जाता है। पांच प्रकार के आप उन्हें भोग अर्पित करते हैं, मिठाइयां अर्पित करते हैं, तो ब्रह्मा जी शांत स्वरूप में होते हैं और आपको वह धन प्राप्त करने में कोई बाधा नहीं देते हैं। दोस्तों, सफेद मदार का पौधा भी साक्षात भगवान शिव का एक अमूल्य वरदान है, जो कि धन का भंडार से भरा होता है। सफेद मदार के पुष्प अत्यंत प्रिय होते हैं। सफेद मदार की पुष्प अपने आप ही उगती है। ये पौधा खाली पड़े स्थान पर उगता है। सावन समय में इन वृक्षों की जड़ पर स्वयं धन चलकर आता है और उनकी जड़ में समा जाता है। जमीन में दबा धन बहुत ही आसानी से प्राप्त करके गरीबों को दूर किया जा सकता है। अब हम जो आखिरी पौधा बता रहे हैं वह है मधुमक्खी का एक ऐसा पौधा जिस पर मधुमक्खी छत्ता बनाती है। सामान्य तौर पर मधुमक्खी दो से तीन पौधों अपना घर बनती है और जिन पर बनती है उनके नीचे निश्चित ही दबा हुआ धन होता है। आज हम सावन के महीने में इन पौधों के बारे में बहुत ही आसानी से रिसर्च करके इसे धन को प्राप्त कर सकते हैं, गरीबों को मिटा सकते हैं। हमारे चैनल पर अगर आप ऐसी ही जानकारी जानना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल teej tyohar dharm को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।